नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे, हमारा ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट 2020 जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ था fitter 2nd year का, उसी का हमारा ये तीसरा सेट है। तो पिछले साल जो पूछा गया था मैं चार सेट में fitter 2nd year में बने थे और हमने दो सेट पहले से ही करा दिया है, ये हमारा तीसरा सेट है। और देखिए जो भी सेट है सारे के सारे सेट में सिर्फ पंद्रह से बीस क्वेश्चन बस आगे पीछे हैं, मतलब नए हैं, बाकी सब वही पुराने क्वेश्चन हैं। ठीक, तो आइए हम लोग देख लेते हैं तीसरा सेट। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये हमारा fitter का 2nd year का पेपर है। अब fitter 2nd year में जो पिछले बार से आपका जो एग्जाम पैटर्न था कुछ इस तरह से था कि जो आपके ट्रेड थ्योरी थे इससे से चालीस क्वेश्चन पूछे गए थे, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से बीस क्वेश्चन पूछे गए थे, तो टोटल मिला के साठ क्वेश्चन पूछे गए थे। लेकिन क्या है, जो इस बार आपका दो हज़ार इक्कीस और बाईस में 2nd year का पेपर होने वाला है, तो दो हज़ार इक्कीस में तो बहुत लोगों को हो चुका है, दो हज़ार बाईस में जिनका चल रहा है उसमें क्या है कि आपके पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे ट्रेड थ्योरी के, पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस से, और इस बार आपका 2nd year में Employability Skills से भी क्वेश्चन पूछे जाएगा और इसके भी नंबर, नंबर आप क्वेश्चन रहेंगे पच्चीस। ठीक, तो ये हो गया आपका एग्जाम पैटर्न के बारे में। देखिए क्वेश्चन किस तरह से पूछे गए थे इसके बारे में हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये है हमारा क्वेश्चन। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका सीरियल नंबर दिया गया है क्वेश्चन का, क्वेश्चन आईडी नंबर दिया गया है और क्वेश्चन एंड आंसर यहाँ पर दिया गया है। देखिए यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर कह रहा है कि what is the method of surface hardening. ये जो आपको फिगर में सरफेस हार्डनिंग का दिख रहा है फिगर, ये कौन सा है? तो यहाँ पर देख रहे होंगे ये आपका जो आसपास है यहाँ पर आपका दिख रहा होगा फ्लेम, यानी कि आग की ज्वाला दिख रही होगी, तो इसलिए हमारा कहलाता है फ्लेम हार्डनिंग। तो यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा कि जो यहाँ पर फिगर दिख रही है हमारा फ्लेम हार्डनिंग का फिगर है। ठीक, दूसरा क्वेश्चन है which material is use to clean the slip gauge. Slip gauge को साफ करने के लिए किस मटेरियल का उपयोग किया जाता है? तो स्लिप गेज को साफ करने के लिए जो मटेरियल यूज किया जाता है वह कार्बन टेट्राक्लोराइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन है where is circular taper key used है। सर्कुलर टेपर की का प्रयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं? तो देखिए जो भी सर्कुलर टेपर की हो रहता है इसका प्रयोग हम लोग लाइट ड्यूटी ट्रांसमिशन के लिए हम लोग यूज करते हैं। यहाँ पर इसका ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है which nut protect the bolt end thread from damage. कौन सा नट बोल्ट के सिरे की चूड़ियाँ को नुकसान होने से बचाता है? तो ये जो बचाता है यह कैप नट बचाता है। ठीक, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर है what is the name of the gauge. Figure में जो आपको गेज दिख रहा है किस प्रकार का गेज है? ये कहलाता है हमारा thread plug gauge. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, थ्रेड प्लग गेज। छठा क्वेश्चन है what is lead of multi start thread. Multi start thread की लीड क्या होती है? तो ये होता है pitch into number of start, pitch गुणे स्टार्टों की संख्या। सातवां क्वेश्चन है which material is to wash off the lapping plate after charging. किस सामग्री को चार्ज करने के बाद लैपिंग प्लेट को धोना है? ये होता है आपका केरोसिन। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, केरोसिन। आठवां क्वेश्चन है, which bearing leading is at right angle to the bearing axis. कौन से बियरिंग में लोडिंग बियरिंग अक्ष के समकोण होता है? ये जो समकोण में होता है वो रहता है हमारा जर्नल बियरिंग। तो journal bearing option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है, which is the abrasive used for lapping soft steel and non ferrous material. किस अपघर्षक या एब्रेसिव का उपयोग नरम इस्पात और अलौह धातुओं के लैपिंग के लिए किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है फ्यूज्ड एलुमिना का प्रयोग। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, फ्यूज्ड एलुमिना। दस नंबर क्वेश्चन है, why the tempering process carried out in the steel. Steel में टेम्परिंग प्रक्रिया क्यों की जाती है? देखिए जो टेम्परिंग प्रक्रिया की जाती है यह किया जाता है to regulate the hardness and toughness. कठोरता और टफनेस को रेगुलेट करने के लिए हम हम लोग टेम्परिंग प्रोसेस करते हैं, ठीक, स्टील में। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, which type of bearing is designed to take axial thrust as well as radial load. किस प्रकार का बेयरिंग अच्छी थ्रस्ट के साथ साथ रेडियल भार उठाने के लिए भी बनाया जाता है? तो वो रहता है हमारा एंगुलर कॉन्टेक्ट बॉल बियरिंग। तो angular contact ball bearing option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है, which type of bearing metal is self lubricated. किस प्रकार के बेयरिंग धातु में स्वयं से स्नेहक होता है? तो जो हमारा सिंटर्ड एलॉय रहता है, इससे क्या होता है, जो बेयरिंग धातु बनाए जाते हैं वह स्वयं स्नेहक होते हैं, ठीक। तेरह नंबर का क्वेश्चन है, which metal protects corrosion resistant and does not crack on or peel off due to the temperature variation on coating. कौन सी धातु संक्षारण प्रतिरोधी की रक्षा करती है और कोटिंग पर तापमान भिन्नता के कारण दरार या छिलती भी नहीं है? तो वो रहता है हमारा जिंक। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ये जो आपको फिगर में वाशर दिख रहा है, इस वाशर का नाम क्या है? तो ये हमारा इंटरनल और एक्सटर्नल वाशर कहलाता है, आंतरिक और बाह्य वाशर। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as the X. यहाँ पर एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है ये हमारा कहलाता है बाल सेपरेटिंग गेज। तो बाल सेपरेटिंग गेज यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। सोलह नंबर क्वेश्चन है, which bearing material has poor thermal conductivity. किस बियरिंग की उसमें चालकता थर्मल कंडक्टिविटी कम होती है? तो ये होता है लेमिनेटेड फेन फेनोलिक्स। तो लेमिनेटेड फेनोलिक्स यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the plumber tool to assemble or dismantle pipes of 50 M M to 150 M M diameter. पचास एम एम से डेढ़ सौ एम एम व्यास के पाइप को इकट्ठा या विघटित करने के लिए प्लम्बर टूल का नाम क्या है? तो ये हमारा कहलाता है चैन पाइप रेंच। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, चैन पाइप रेंच। अठारह नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the part mark as the X. X रूप में ये जो चिन्हित भाग है ये हमारा कहलाता है कटर व्हील। तो कटर व्हील यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, what is the angle of deviations provided on the elbow and bends in pipe work. Pipe के कार्यों में एल्बो और बेंड पर विचलन का कोण कितना होता है? तो ये होता है नब्बे डिग्री से पैंतालीस डिग्री तक होता है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है, हाउ पाइप आर क्लासिफाइड. पाइपों को कैसे वर्गीकृत किया जाता है? तो देखिए जो भी पाइप होते हैं उसको हम लोग पदार्थों के आधार पर हम लोग वर्गीकृत करते हैं कि किस प्रकार का मटेरियल यूज किया गया है पाइप को बनाने के लिए।
इक्कीस नंबर क्वेश्चन है what is the name of the jig. Figure में जो जिग दिख रहा है इसका नाम क्या कहलाता है? तो ये जो जिग है हमारा चैनल जिग का फिगर है, ठीक। बाईस नंबर क्वेश्चन है what is the purpose of setting block used in the fixture. Fixture में उपयोग किए जाने वाले सेटिंग ब्लॉक का उद्देश्य क्या है? तो ये रहता है कि position the fixture and work related to cutter, cutter से संबंधित स्थिरता को काम की स्थिति, ठीक। तेईस नंबर क्वेश्चन है what is the colour of the aluminium metal. Aluminium धातु का रंग क्या होता है? तो एल्यूमिनियम धातु का जो रंग होता है व्हाइटिश ग्रे होता है। तो whitish grey option number C यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। चौबीस नंबर का क्वेश्चन है what is the type of gear. Gear का प्रकार क्या है? तो यहाँ पर देखिए जो आपको फिगर में गियर दिख रहा है ये हमारा कहलाता है माइटर गियर। तो माइटर गियर यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। इसका जो वेलोसिटी रेशियो होता है माइटर गियर का वह वन होता है, ठीक। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है what which ore is extraction of aluminium. कौन सा अयस्क एल्युमिनियम का निष्कर्षण है? तो एल्युमिनियम जो निकाला जाता है बॉक्साइट से निकाला जाता है, A L two O three होता है इसका। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है which ore produce lead metal. किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होता है? तो सीसा धातु जो उत्पन्न होता है वह गैलेना से होता है। गैलेना का जो सूत्र होता है वो होता है पीबीएस। पीबीएस को हम लोग गैलेना बोलते हैं। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है which is the imaginary circle on two mating gear. दो मेटिंग गियर पर काल्पनिक सर्किल कौन सा होता है? तो ये होता है हमारा pitch circle. Option number B यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी एट नंबर क्वेश्चन है which energy converted in hydraulic pump. Hydraulic pump में किस ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है? तो देखिए हाइड्रोलिक पंप में जिस ऊर्जा को परिवर्तित किया जाता है वो रहता है mechanical energy to hydraulic energy. Option number D यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है which formula is use to calculate the pressure. Pressure की गणना करने के लिए किस सूत्र का उपयोग किया जाता है? तो देखिए प्रेशर की गणना करने के लिए जो सूत्र यूज किया जाता है वह फोर्स अपॉन एरिया होता है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा, फोर्स अपॉन एरिया। तीस नंबर क्वेश्चन है what is the unit of pressure in SI unit. SI इकाई में प्रेशर की इकाई क्या होती है? वो होता है हमारा पास्कल, ठीक। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है which law states that the pressure exerted on the liquid is transmitted equally in all the direction. किस नियम में कहा गया है कि एक तरल पर डाला गया दबाव सभी दिशाओं में समान रूप से प्रसारित होता है? तो ये रहता है हमारा पास्कल लॉ। तो पास्कल के नियम यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है which valve is an orifice or restrictor in hydraulic system. Hydraulic system में कौन सा वाल्व ऑरिफिस या रिस्ट्रिक्टर है? तो ये जो रहता है हमारा फ्लो कंट्रोल वाल्व, यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है what is the name of the simple symbol mark as the X. X रूप में जो सिंबल दिख रहा है ये सिंबल जो रहता है हमारा यह schedule for frequency other than above, आवृत्ति के लिए निर्धारित होता है, ठीक। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है which coolant oil is emulsified with water. कौन सा शीतलक तेल पानी के साथ इमल्सिफाइड होता है? तो ये रहता है हमारा soluble oil. Option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है which property states that the temperature of the lubricant is able to flow freely while poured.
कौन सी गुण यह बताता है कि स्नेहक का तापमान डालते समय स्वतंत्र रूप से प्रवाह करने में सक्षम है? यह हमारा रहता है pour point. Option number C correct हो जाएगा, pour point. Thirty six number question है, what is the main advantage of toothed chain drive? दांतेदार चेन ड्राइव का मुख्य लाभ क्या होता है? तो देखिए दांतेदार चेन ड्राइव का जो मुख्य लाभ होता है वो रहता है provide noiseless and uniform drive, शांत और यूनिफॉर्म ड्राइव प्राप्त करना। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, which crane is use to remote place and offset offsite? दूरस्थ स्थान और ऑफसाइट के लिए किस क्रेन का उपयोग किया जाता है? तो उसके लिए किया जाता है ट्रक माउंटेड क्रेन का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। Thirty eight number question है, what is the purpose of hydraulic floor crane? Hydraulic crane का उद्देश्य क्या होता है? तो हाइड्रोलिक फ्लोर क्रेन का जो उद्देश्य रहता है वो रहता है कि used on a lever to lift और लीड हैवी लोड, यानी कि भारी भार उठाने या संचालन करने के लिए हाइड्रोलिक फ्लोर क्रेन का यूज किया जाता है। What is the name of the crane? Figure में जो आपको क्रेन दिख रहा है ये हमारा रहता है ट्रक माउंटेड क्रेन है। यहाँ पर देख सकते हैं ये ट्रक माउंटेड क्रेन है हमारा, ठीक। चालीस नंबर क्वेश्चन है, how jib crane is use to move the load? भार को स्थानांतरित करने के लिए जीप क्रेन का उपयोग कैसे किया जाता है? तो यह किया जाता है हॉरिजॉन्टली, यानी कि क्षैतिज। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर इकतालीस से लेकर जो साठ तक क्वेश्चन रहेंगे, ठीक, इकतालीस से लेकर साठ तक जो भी क्वेश्चन रहेंगे ये सब क्वेश्चन रहेंगे हमारे वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस के क्वेश्चन, ठीक। और इसके बाद जो भी देखिए इस साल आपका ऐड हुआ है नया Employability Skills, इसका जो भी पांच चैप्टर है सेकेंड ईयर में उसका क्लासेज हमने पहले से ही ले लिया है, जो कि निम्मी पैटर्न पर आधारित हैं। सारे के सारे क्वेश्चन निम्मी से ही आ रहे हैं, तो उसका प्लेलिस्ट का लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप वहां से जाके देख सकते हैं, ठीक। Which is the law of friction, घर्षण का नियम क्या है? तो देखिए घर्षण का नियम है कि friction force is independent over the area and shape of contacting surface. घर्षण बल क्षेत्र और संपर्क सतहों के आकार पर स्वतंत्र है, ठीक। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, which depends on the frictional force. घर्षण बल किस पर निर्भर करता है? तो देखिए जो घर्षण बल होता है यह कॉन्टैक्ट सरफेस यानी कि संपर्क सतह पर निर्भर करता है। तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, what causes the efficiency of a machine by maintaining the lubrication. स्नेहन को बनाए रखने के द्वारा एक मशीन की दक्षता का कारण कौन सा बनता है? तो क्या होता है? तो देखिए स्नेहन करने से जो मशीन की दक्षता होती है वह इंक्रीज कर जाती है, यानी कि दक्षता बढ़ जाती है स्नेहन करने से। चौवालीस number question, what is the weight of an object could be moved by a force of 30 kg if the coefficient of friction is 0.0125। यदि घर्षण गुणांक m equal to zero दशमलव जीरो एक दो पाँच है तो किसी वस्तु का भार तीस के जी के बल द्वारा स्थानांतरित किया जा सकता है। तो ये रहता है हमारा चौबीस सौ के जी। कैसे होगा? यहाँ पर देखिए, यहाँ पर म्यू का मान दिया है, यहाँ पर एफ का मान ये दिया है आपका, यहाँ पर आर का मान पूछा गया है, ठीक। अब आपको भी एक फार्मूला यहाँ पर रखना है, एफ इक्वल टू होता है म्यू इंटू आर. अब यहाँ पर आर का मान हमें बताना है तो एफ बाई आर करेंगे तो यानी कि thirty by zero point zero one two five करेंगे तो यहाँ पर हमारा चौबीस सौ K G option number D correct हो जाएगा, ठीक।
पैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, which state the equilibrium example is an cone resting on its tip. संतुलन का उदाहरण किस अवस्था में शंकु की नोक पर विश्राम करता है? तो ये करता है आपका अनस्टेबल यानी कि है स्थिर। ठीक, छियालीस number question, what is the name called biggest chord of the circle. चक्र का सबसे बड़ा चाप क्या कहलाता है? तो देखिए चक्र का जो सबसे बड़ा चाप होता है यह कहलाता है डायमीटर यानी कि व्यास कहलाता है। सैंतालीस number question, what is the diameter of the circle if the circumference is 31.4 centimetre. यदि परिधि इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर है तो वृत्त का व्यास क्या होगा? तो देखिए परिधि यहाँ पर क्या होता है आपका टू पाई आर होता है और टू पाई आर का मान दिया है इकतीस दशमलव चार सेंटीमीटर। ठीक, अब देखिए हमारा व्यास क्या होता है, व्यास इक्वल टू होता है D equal to two R. अब यहाँ पर टू आर हमारा मिल गया है, यानी कि यहाँ पर हम लोग पाई से भाग दे देंगे तो हमारा टू आर का मान निकल जाएगा जो कि हमारा व्यास होगा। तब देखिए हमारा इकतीस दशमलव चार था, पाई से भाग देंगे यानी कि तीन दशमलव एक चार से भाग दे देंगे तो ये हमारा दस बार में कट जाएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा, व्यास दस सेंटीमीटर आ जाएगा। अड़तालीस number question, what is the multiplication value of five A square B into eight A power five B cube. तो पाँच का गुणा जब हम लोग आठ में करेंगे तो आठ पच्चीस चालीस हो जाएगा। अब ए स्क्वायर का गुणा ए पावर फाइव में होगा तो ए पावर सेवन हो जाएगा, बी इंटू बी क्यूब करेंगे तो ये बी पावर फोर हो जाएगा। तो चालीस का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, चालीस से पावर फोर। अड़तालीस के यहाँ पर ये आंसर करेक्ट हो जाएगा, चालीस से power seven B power four. ठीक, फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, if the value of any number raised to the power of zero. देखिए जीरो के ऊपर कोई भी संख्या आ गया, जीरो के घात के रूप में कोई भी संख्या हो उसका मान हमेशा एक आता है। पचास नंबर क्वेश्चन है, which is the expanded form of A cube minus B cube. A cube minus B cube का विस्तारित फॉर्म क्या होता है? तो एक एक क्वेश्चन में होता है ए माइनस बी, दूसरे क्वेश्चन में होता है A square plus B square plus A B. Fifty one number question है, which is the thermoplastic material. तो देखिए थर्मोप्लास्टिक जो मटेरियल होता है वो हमारा रहता है विनाइल पॉलीमर। तो vinyl polymer option number D correct हो जाएगा। फिफ्टी टू नंबर क्वेश्चन है, which is the elastic material. कौन सा लोचदार सामग्री है? तो देखिए जो नायलॉन है हमारा लोचदार सामग्री है। फिफ्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, what is the colour of a metal piece when heated to two five zero degree Celsius while doing the tempering process. Tempering प्रक्रिया करते समय एक धातु के टुकड़े को ढाई सौ डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है तो उस धातु के टुकड़े का रंग कैसा होता है? तो ये होता है आपका ब्राउन यानी कि भूरा। अब देखिए यहाँ पर 54 number question, what is the process of heat treatment. ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया क्या है? तो ऊष्मा उपचार की प्रक्रिया जो होती है रहता है the process of heating and cooling to change the structure and property. संरचना और गुणों को बदलने के लिए हीटिंग और कूलिंग करने की प्रक्रिया जो होती है वही हमारा हीट ट्रीटमेंट यानी कि ऊष्मा उपचार कहलाता है। 55 नंबर क्वेश्चन है, the expanded form of SP. SP का फुल फॉर्म क्या होता है? तो ये होता है सेलिंग प्राइस, विक्रय मूल्य। छप्पन नंबर क्वेश्चन है, what is denote as capital I. Capital I के रूप में हम लोग इंटरेस्ट को व्यक्त करते हैं। Fifty seven number question, what is the interest earn if the principal of R S twelve thousand becomes to an amount of R S fifteen thousand six hundred. साधारण ब्याज क्या होगा यदि बारह हज़ार की धनराशि पंद्रह हज़ार छः सौ होती है? तो देखिए हमारा जो मूलधन था वो हमारा बारह हज़ार था, ब्याज सहित कितना हो गया पंद्रह हज़ार छः सौ। तो हमें ब्याज कितना मिला तो पंद्रह हज़ार छः सौ में से हम लोग बारह हज़ार घटाएंगे तो हमारा छत्तीस सौ ब्याज आ जाएगा। Fifty eight number question, what is the handbook. Handbook यानी कि पुस्तिका क्या होती है, तो ये होता है type of reference work are the other collection of instruction, संदर्भ कार्य का एक प्रकार या अनुदेश का अन्य संग्रह होता है। ठीक, फिफ्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, which of the impurity in cast iron makes it hard and brittle. कच्चे लोहे में कौन सी अशुद्धता इससे कठोर और भंगुर बनाता है, तो ये बनाता है सल्फर। सल्फर मिलाने से क्या होता है, जो कच्चा लोहा होता है उसमें अशुद्धियाँ हो जाती हैं और वह क्या होता है, कठोर और भंगुर हो जाता है। ठीक, साठ नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the booklet the rest rates of various term are indicated. पुस्तिका का नाम क्या है जिसमें विभिन्न दरों का संकेत दिया जाता है, तो हमारा रहता है प्राइस कैटलॉग, मूल्य सूची। ठीक, तो दोस्तों ये था पिछले साल का प्रीवियस ईयर का पेपर। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो आप लोग वीडियो को जरूर शेयर करें। जिन लोगों ने पिछला दो वीडियो नहीं देखा है, दो सेट, वो लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर हमने प्ले लिस्ट का लिंक दिया है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। और चौथा सेट हम बहुत ही जल्द लेकर आने वाले हैं। और जो भी Employability Skills क्लासेज हैं वो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं, या प्ले लिस्ट का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। आप सेकंड ईयर का जो भी है क्लासेज पाँच चैप्टर थे, पाँचों चैप्टर हमने चैप्टर वाइज कंप्लीट कर दिए हैं, जाकर उससे आप लोग जरूर देख लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.